नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel panditain chachi में। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं 2024 में चंद्र ग्रहण के साय में होली और इस त्योहार पर क्या होगा इस ग्रहण का प्रभाव आज हम बताएंगे। फाल्गुन माह में शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा की रात होलिका दहन किया जाता है और इसके अगले दिन होली मनाई जाती है। इस साल दोस्तों 2024 में होली का त्योहार 25 मार्च को है, लेकिन इस बार होली के रंग में भंग पड़ने वाला है, क्योंकि इसी साल 2024 का पहला चंद्र ग्रहण भी लगने जा रहा है। वैसे तो ग्रहण एकमात्र खगोलीय घटना है, लेकिन इसे धार्मिक शास्त्रों में शुभ नहीं माना जाता है। कहा जाता है कि ग्रहण के दौरान कई प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा निकलती है, जिसका प्रभाव संपूर्ण ब्रह्मांड पर पड़ता है। इसलिए इस साल होली पर चंद्र ग्रहण का लगना शुभ नहीं माना जा रहा है। ऐसे में दोस्तों, अब हम बताएंगे कि 25 मार्च को होली वाले दिन चंद्र ग्रहण कब लगेगा और रंगों के त्योहार पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। हिंदी पंचांग के अनुसार फाल्गुन माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि यानी 25 मार्च 2024 दिन सोमवार को चंद्र ग्रहण लगेगा। ये चंद्र ग्रहण सुबह दस बजकर तेईस मिनट से शुरू होगा, जो दोपहर तीन बजकर दो मिनट तक रहेगा। हालांकि इस चंद्र ग्रहण को भारत में नहीं देखा जा सकता है, जिस कारण से इसका सूतक काल भी मान्य नहीं होगा और इसका प्रभाव भी होली के त्योहार पर नहीं होगा। इसलिए आप बिना किसी चिंता के होली का त्योहार मना सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम ये भी बताएंगे कि कहां-कहां देखा जा सकेगा साल का पहला चंद्र ग्रहण। साल 2024 का पहला चंद्र ग्रहण अमेरिका, जापान, रूस के कुछ हिस्सों में, आयरलैंड, इंग्लैंड, स्पेन, पुर्तगाल, Italy, Germany, France, Holland, Belgium, दक्षिणी नॉर्वे और, और स्विट्जरलैंड में दिखाई देगा। 25 मार्च को लगने वाले चंद्र ग्रहण का प्रभाव सभी राशियों पर पड़ेगा, लेकिन कुछ राशि के जातकों पर इसका विशेष प्रभाव देखने को मिल सकता है। ज्योतिष के अनुसार मिथुन, सिंह, मकर, धनु राशि के जातकों पर इस चंद्र ग्रहण का शुभ प्रभाव रहेगा। तो दोस्तों, कैसी लगी जानकारी? अगर पसंद आई हो तो हमारे चैनल panditain chachi को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।